Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. आज के वीडियो में हम लोग वायोला, जो कि ट्वेल्थ नाइट की काफ़ी फेमस कैरेक्टर है, उसके कैरेक्टर स्केच को डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम ट्वेल्थ नाइट की समरी पर और Twelfth Night as a romantic comedy, ये दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं। ये थर्ड वीडियो है ट्वेल्थ नाइट से रिलेटेड। तो अगर आप समरी वाला वीडियो नहीं देखे हो ना, तो पहले वो देख लो, तभी आपको ये कैरेक्टर स्केच समझ आ जाएगा, क्योंकि समरी के थ्रू ना आप लोग को कहानी समझ आ जाएगी कि इस प्ले का कहानी क्या है। फिर आप कोई भी क्वेश्चन देखोगे तो आप उसको समझ पाओगे, ठीक है। तो पहले वो समरी वाला वीडियो कंफर्म देख लेना। तो शुरू करते हैं। ये जो नोट्स है लगभग हम पाँच पेज का रेडी किए हुए हैं, नॉर्मली फोर्टीन टू फिफ्टीन मार्क्स के लिए। अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग नोट्स को छोटा बड़ा कर सकते हो और नोट्स का लैंग्वेज काफ़ी इजी रख रखे हैं। तो अगर आप वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है, आपके सिलेबस का है, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो को कैसा लगा। शुरू करते हैं। Viola is the heroine and the central character of the play Twelfth Night. जो हम लोग का प्ले है ट्वेल्थ नाइट, उसकी हीरोइन और सेंट्रल कैरेक्टर, it means प्रमुख कैरेक्टर रहती है Viola. It is because of her role, या उसके रोल की वजह से है, that the play ends in a celebration of marriage, कि जो प्ले खत्म होता है वो मैरिज के सेलिब्रेशन के साथ खत्म होता है, which makes it a romantic comedy, जिससे कि ये प्ले जो है एक रोमांटिक कॉमेडी बन जाता है। तो ये सब पॉसिबल हो पाता है वायोला के कैरेक्टर की वजह से ही। Shakespeare has bestowed Viola, Shakespeare जो है वायोला को प्रदान किए हुए हैं, not with any ordinary typical qualities of a woman. Woman का एक ऑर्डिनरी जो नॉर्मली क्वालिटी होता है, सिर्फ वही वायोला को शेक्सपियर नहीं प्रदान किए हुए हैं। शी इज अट्रैक्टिव, बल्कि वायोला जो है वो अट्रैक्टिव है, काफ़ी ज़्यादा आकर्षक है। Not just for her beauty, सिर्फ अपनी ब्यूटी it mean सुंदरता की वजह से आकर्षक नहीं है, but for her supreme understanding, बल्कि अपने अंडरस्टैंडिंग के वजह से कि वो जिस तरह से चीज़ों को समझती है, सिचुएशन को समझती है, उस वजह से वो आकर्षक है। And for the way she uses word, और जिस तरीके से वो वर्ड्स का यूज़ करती है, शब्दों का यूज़ करती है प्ले में, तो इस वजह से वो जो है काफ़ी अट्रैक्टिव कैरेक्टर है इस प्ले की। Viola has a twin brother, Viola का एक ट्विन ब्रदर, it means जुड़वा भाई रहता है, सेबेस्टियन जिसका नाम है, वो looks almost exactly like her. अब जुड़वा भाई है तो लगभग बिल्कुल उसकी तरह ही दिखता है उसका भाई Sebastian. Her brother describes her as, Sebastian जो कि वायोला का भाई है वो वायोला को डिस्क्राइब करता है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे वायोला के ब्यूटी के बारे में सेबेस्टियन बताता है। A lady who was of many accounted beautiful, she bore a mind that envy could but call fair. तो इस तरीके का लाइन है जो कि हम प्ले से ही यूज किए हुए हैं as a quotation. Her shiny turquoise eyes, उसका शाइनी it means चमकीला, टर्क्वाइज it means हो जाता है मतलब लगभग ग्रीनिश ब्लू कलर का जो उसका आंख है, आर द प्रिटीएस्ट, वो सबसे सुंदर है।
Her lips are as pink as the pinkest of roses, मतलब जिस तरीके से रोज पिंक होता है ना, तो वैसे ही वायोला का जो लिप्स है पिंक है। And her skin is as fair as jasmine, और उसका जो स्किन है वो बिल्कुल जैस्मिन की तरह फेयर है। जैसे चमेली का फूल बिल्कुल वाइट वाइट सा गोरा गोरा सा होता है ना, उस तरीके से वायोला का स्किन बताया गया कि वो चमेली के फूल की तरह ही सुंदर है, गोरी है। And as smooth as the petals of a daisy, जैसे डेजी फ्लावर का पेटल्स इट मीन्स पंखुड़ी स्मूथ होता है ना, मुलायम होता है, कोई भी फूल मुलायम होता है, सॉफ्ट होता है, तो उसी तरह जो है वायोला का स्किन भी है, मतलब वायोला काफी सुंदर रहती है। प्ले में इसी तरीके से दिखाया गया उसको। Her auburn hair is also just as pompous, उसका ऑबर्न हेयर इट मीन्स जो सुनहरा भूरा कलर का हेयर है वो भी काफी सुंदर है। She possesses a sweet voice, उसकी जो आवाज है वो भी काफी ज्यादा स्वीट है। She is very loyal and kind at heart as well, वो साथ ही साथ सुंदरता के साथ साथ क्या होता है, वो काफी ज्यादा लॉयल रहती है, वफादार रहती है प्ले में, और काइंड इट मीन्स दयालु रहती है, हर्ट से मतलब दिल से दयालु रहती है। The Duke speaks of her, Duke जो कि इस प्ले में है राजा ओर्सिनो, उसके बारे में कहते हैं इन हर बॉयज डिस्गाइजेस, मतलब जब वो लड़की के रूप में रहती है ना, वायोला वेश बदल लेती है वायोला, जब आप समरी पढ़ोगे तो आपको क्लियर होगा। तो वायोला जब लड़की के रूप में रहती है वेश बदलकर, तो उसके बारे में जो है ड्यूक राजा कहते हैं, ये फिर से यहाँ पे हम प्ले से लाइन लिए हुए हैं। Diana's lip it's not more smooth and rubeous, the small pipe is as the maiden's organ shrill and sound. मतलब लड़का रहता है फिर भी जो है ना राजा इसकी सुंदरता की तारीफ करता है। There was a ship that was destroyed by the sea, एक जहाज था जिसको कि समुद्र के लहरों के द्वारा या फिर हम लोग बोल सकते हैं समुद्र के द्वारा नष्ट कर दिया गया था, जो नष्ट हो गया था। On board which the twins Viola and Sebastian, जिसमें कि दोनों जो ट्विंस भाई बहन है वायोला एंड सेबेस्टियन वो सवार थे। वे आर ट्रैवलिंग वन डे, ये दोनों एक शिप में ट्रैवल कर रहे थे जो कि नष्ट हो जाती है। Viola made it safely to the coast of Illyria, Viola जो है मतलब समुद्र में डूबने के बाद उसका जहाज इलीरिया के कोस्ट पे, तट पे पहुंच जाती है। But she didn't find her beloved brother, लेकिन जो उसका बिलवेड ब्रदर जो कि उस जहाज में उसके साथ था वो नहीं मिलता है उसको, वायोला को। She decided to dress up as a young youth, वो डिसाइड करती है इस टाइम कि वो जो है as a young youth, it means हम लोग बोल सकते हैं एक लड़के के रूप में ड्रेसअप करने का, एक लड़का बन के रहने का, एंड फाइंड वर्क, और काम ढूंढती है, so that she could survive in the foreign country, ताकि वो जो फॉरेन कंट्री दूसरी कंट्री में आ गई है तो उसमें सर्वाइव करने के लिए ये अपना वेश बदल के लड़का के रूप में रहने लगती है ताकि उसको काम मिल सके। दैट डिसीजन शोज वायोला, और ये जो डिसीजन वायोला लेती है तो ये दिखाता है एज ए रिस्क टेकर की वायोला जो है वो एक रिस्क टेकर है, एक लड़कियों के लड़का के रूप में रहना बहुत बड़ी बात है ना, तो ये वायोला को एक रिस्क टेकर के रूप में रिप्रेजेंट करता है ये डिसीजन। एंड ब्रेव, साथ ही साथ बहादुर भी दिखाता है, as well as because she overcome the loss of her brother quite quickly, और जो वो ओवरकम करती है अपने भाई के डेथ से निकलती है वो भी बहुत जल्दी निकलती है। मतलब यहाँ पे जो समुद्र में उसका जहाज डूब गया तो भाई भी साथ था, तो उसको लगता है मेरा भाई भी डूब गया, मर गया, लेकिन जो तो जिस तरीके से वो आगे खुद को संभालती है ये उसको बहुत ज़्यादा ब्रेव दिखाता है। Viola does not believe to control everything around her. Viola इस चीज़ में बिलीव नहीं करती है कि अपने चारों ओर की चीज़ों को कंट्रोल किया जाए, but maintains faith in nature, लेकिन वो मेंटेन it means विश्वास रखती है नेचर में, प्रकृति में, and lets things go with hope, और चीज़ों को ना आशा के साथ छोड़ देती है। ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत ज़्यादा मतलब चीज़ों को बदलने की कोशिश करती है ज़बरदस्ती का, बल्कि वो चीज़ों को मतलब सिचुएशन पे छोड़ देती है इस होप के साथ कि एंड में सब कुछ ठीक होगा। She says what else may have to time I will commit, इस तरीके का स्टेटमेंट यूज करती है। She does not let her love for her Orsino come in between her duties towards him. उसका जो प्यार रहता है ऑर्सिनो के लिए वो अपने ड्यूटी के बीच में अपने प्यार को आने नहीं देती है। मतलब जिस राजा के दरबार में ये लड़का बन के रहती है ना, उससे है ना वायोला को प्यार हो जाता है, उसका नाम ऑर्सिनो है, लेकिन ये जो अपने प्यार को अपने कर्तव्य के बीच में नहीं आने देती है। सी वूज ओलिविया, वह ओलिविया को वूज it means मनाने की कोशिश करती है फॉर ऑर्सिनो, ऑर्सिनो के लिए, जैसे कि खुद प्यार करती है, मतलब ऑर्सिनो से वो खुद प्यार करती है, लेकिन वो ओलिविया को मनाने की कोशिश कर रही है ऑर्सिनो के लिए। Not letting her emotion affect her, और इससे खुद के इमोशन को अफेक्ट नहीं होने देती है। Even where Olivia falls in love with her, और जब ओलिविया जिसको कि ये मनाने गई है राजा के लिए, उस ओलिविया को इससे प्यार हो जाता है क्योंकि ये लड़का के वेश में है, कैसेरियो के वेश में लड़का जब बनती है तो अपना नाम कैसेरियो रख लेती है। She neither uses the opportunity for own good, तो वो इस अपॉर्चुनिटी को भी अपने फायदे के लिए नहीं यूज करती है। Not does she forgets her duty, ना ही अपनी ड्यूटीज को, अपने कर्तव्यों को भूलती है कि वो राजा के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। ठीक है, अब हम आगे लाइन यूज किए हुए हैं प्ले से ही। My master loves her dearly, as I am man, my state is desperate for my master's love. Her understanding of love, और उसका जो समझ है प्यार का, and its madness surpasses everyone, मतलब वो जिस तरीके से प्यार को समझती है, उसके पागलपन को समझती है ना, वो हर किसी से बढ़, मतलब हर इंसान से ज्यादा अच्छे तरीके से वायोला जो है प्यार को समझती है, प्यार के पागलपन को समझती है। सी एक्सेप्ट दैट, वह स्वीकार करती है कि Olivia must have undoubtedly fallen in love with Cassio की कंफर्म वो एक्सेप्ट करती है निसंदेह कि ओलिविया को कैसेरियो से प्यार हो गया है, एंड रिस्पेक्ट इट, और इस चीज़ का रिस्पेक्ट भी करती है। वो खुद ही कैसेरियो है ना, हम बताए थे हम वेश बदल के अपना नाम कैसेरियो रख लेती है, तो इस चीज़ का वो रिस्पेक्ट भी करती है। सी सेज, वो लाइन यूज करती है प्ले में, she loves me sure. Viola is perfect example of womanhood. Viola जो है वुमेनहुड का, नारित्व का, स्त्रीत्व का परफेक्ट एग्जाम्पल रहती है। Her heart is full of feminine sympathy, उसका जो दिल है पूरा फेमिनिन, it means हम लोग बोल सकते हैं नारित्व, सिंपैथी इट मीन्स सहानुभूति से भरा पड़ा रहता है। And generosity, generosity it means उदारता से भरा पड़ा रहता है। She perform her duty honestly, वो अपना ड्यूटी इट मीन्स कर्तव्य जो है बड़े ऑनेस्टली इट मीन्स ईमानदारी पूर्वक निभाती है। She goes again and again to Olivia, वो बार बार ओलिविया के पास जाती है। And very earnestly and sincerely, earnestly it means हो जाता है बड़े मतलब जोर दे के कहना या फिर बड़े आग्रहपूर्वक, और सिंसियरली इट मीन्स बड़ी ईमानदारी पूर्वक। Tries to enkindle love in her heart, कोशिश करती है वो बड़ी ईमानदारी के साथ कोशिश करती है वो कि वो ना ओलिविया के दिल में ना प्यार उत्तेजित कर सके। मतलब ओर्सिनो इसको भेजता है ना बार बार कि जाओ ओलिविया को मनाओ मेरे लिए, तो ये बड़ी कोशिश करती है सिंसियरली ईमानदारी पूर्वक कि वो ओलिविया के दिल में प्यार जगा सके। Viola's character reflects her modesty, Viola का जो कैरेक्टर है वो उसकी मॉडेस्टिटी को रिफ्लेक्ट करता है, उसकी नम्रता विनम्रता को दिखाता है। It is a precious jewel of her character, और ये जो उसकी मॉडेस्टिटी है, उसकी नम्रता है, उसकी कैरेक्टर का प्रीसियस इट मीन सबसे महंगा ज्वेल है, कीमती गहना है हम लोग बोल सकते हैं, जो कि उसके कैरेक्टर में चार चांद लगाता है। She disguises herself to protect herself from the world's uncivil comments, वह खुद का वेश बदलती है ताकि वो खुद को बचा सके वर्ल्ड इट मीन्स विश्व के अनसिविल कमेंट्स से। मतलब एज ए लड़की रहती क्योंकि बहुत खूबसूरत थी तो इसको बहुत सारा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता, इसलिए ये अपना वेश बदल कर लड़का बन जाता ताकि ये जो है खुद को वर्ल्ड के अनसिविल कमेंट्स से बचा सके। We know that she has a great love for the duke, हम लोग को पता है, हम लोग समरी पढ़ेंगे तो हम लोग को पता चलेगा कि वो जो है ड्यूक से बहुत ज़्यादा प्यार करती है, राजा से। But due to her modesty, लेकिन अपनी मॉडेस्टिटी इट मीन्स विनम्रता नम्रता की वजह से शी नेवर एक्सप्रेस्ड इट, अपने प्यार को वो कभी एक्सप्रेस नहीं करती है। Viola's love is an embodiment of purity, Viola का जो प्यार रहता है वो एम्बॉडीमेंट इट मीन्स बोल सकते हैं सिंबल या एग्जाम्पल है प्योरिटी इट मीन्स पवित्रता का, पिटी इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं पुण्यता का, टेंडरनेस इट मीन्स कोमलता का, एंड प्रोफाउंडनेस इट मीन्स गहनता का। Her love is a treasure, उसका प्यार जो है ट्रेजर है, इट मीन्स खजाना है, that she keeps hidden in heart, जिसको कि वो खुद के दिल में छुपा के रखती है, एक्सप्रेस नहीं करती है, बाहर नहीं आने देती है। It is based on her constancy, ये जो है उसके कंस्टेंसी इट मीन्स लॉयलिटी पे बेस्ड होता है, एंड डिवोशन इट मीन्स समर्पण पे बेस्ड होता है उसका जो प्यार है। She likes to smile even in grief, वह जब ग्रीफ में रहती है, कष्ट में रहती है, तब भी वो स्माइल करना पसंद करती है। एज एन आइडल सिस्टर, एक आइडल आदर्श बहन के रूप में, she has deep love for her brother, उसको अपने भाई से भी बहुत ज्यादा प्यार रहता है सेबेस्टियन से। She is not sentimental in her love, अपने प्यार में ना वो सेंटिमेंटल नहीं रहती है, मतलब होता है ना प्यार को लेके बहुत ज्यादा भावुक होना, तो वो बहुत ज्यादा भावुक नहीं होती है अपने प्यार को लेके। लाइक ऑर्सिनो और ओलिविया, जैसे कि प्ले में ऑर्सिनो और ओलिविया रहते हैं प्यार को लेके काफी ज्यादा सेंटिमेंटल, वायोला ऐसी नहीं है। शी मेंटेन्स पेशेंस, वो पेशेंस इट मीन्स धैर्य मेंटेन रखती है। She hopes to discover her brother, वह अपने भाई को खोजने की भी उम्मीद रखती है, मतलब भाई को जो उसका बिछड़ गया था जहाज डूबने के बाद, तो उसको भी खोजने का ढूंढने का उम्मीद रखती है। अब नेक्स्ट आखिरी पेज बचा हुआ है।
Viola is very practical in her life. Viola जो है काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल रहती है, वास्तविक रहती है लाइफ को लेके। हम बताएं पहले भी कि वो सेंटिमेंटल नहीं रहती है। She has strong will power and she is the mistress of her will. उसका जो विल पावर होता है ना, इच्छा शक्ति जो होती है ना उसका, वायोला का, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहता है, मजबूत रहता है। She is mistress of her will, और अपनी इच्छा शक्ति की वो खुद मालकिन रहती है। ऐसा नहीं है कि वो किसी और के मतलब होता है ना इन्फ्लुएंस में आ जाना, तुरंत बातों में आ जाना, तो वैसा नहीं रहता है। वो खुद अपनी इच्छा शक्ति की मिस्ट्रेस रहती है। She quickly picks her up from the misfortune of shipwreck. Shipwreck उसका it means जो उसका जो जहाज डूब जाता है, उस मिसफॉर्च्यून से, उस दुर्भाग्य से जल्दी ही खुद को निकालती है। She takes no time in making future plans for her. वह अपने लिए फ्यूचर प्लान, it means भविष्य की योजना बनाने में भी ज़्यादा समय नहीं लेती है, तुरंत डिसाइड करती है कि ये लड़का के रूप में वेश बदल के रहेगी। विद इन थ्री डेज, तीन दिन के अंदर, she wins the duke's favour. वह ड्यूक का, राजा का भी समर्थन जीत लेती है अपने बिहेवियर की वजह से। By her sweetness and devotion, अपने स्वीटनेस और डिवोशन की वजह से तीन दिन के अंदर जहां वो काम करने जाती है उस राजा का फेवर जीत लेती है, समर्थन जीत लेती है। She plays the role of a boy so nicely. Play में जो है वो लड़का का किरदार निभाती है बड़ी नाइसली, बड़े अच्छे तरीके से। हर रेडिएंट होप, उसका जो रेडिएंट होप है, इट मीन्स हम लोग बोल सकते हैं उज्जवल आशा है, एंड स्वीट टेम्परामेंट, और उसका जो एक प्यारा सा स्वभाव दिखाया गया है, makes her an excellent character. ये जो है उसको एक एक्सेलेंट कैरेक्टर बनाता है, काफी अच्छा कैरेक्टर बनाता है। दस इस प्रकार Viola is a lovable character. Viola जो है एक लवेबल कैरेक्टर है जो सबको मोस्टली पसंद आ जाती है, जो भी ये प्ले पढ़ता है। इन द प्ले, प्ले में she is appreciated by all, उसको अप्रिशिएट किया जाता है सबों के द्वारा। She knows her duty well, वो अपने काम को, कर्तव्यों को अच्छे से जानती है। एंड फॉलोज इज स्ट्रिक्टली, और अपने ड्यूटी को, अपने कर्तव्यों को फॉलो भी बड़ी स्ट्रिक्टली करती है, मतलब होता है दृढ़ तरीके से वो फॉलो करती है। Suppressing all her personal feelings and emotion, और अपने सारे पर्सनल व्यक्तिगत फीलिंग्स को, इमोशन को सप्रेस करती है, मीन्स दबाती है, दबा के रखती है, छुपा के रखती है, अपने काम के बीच में अपने फीलिंग्स को नहीं आने देती है। दैट्स वाई स्कॉलर सेज, इसलिए जो है एक स्कॉलर, इट मीन्स एक विद्वान कहते हैं, Rosalind is woman, Viola is a poem. ठीक है, वायोला को एक पोएम के रूप में डिफाइन किए हुए हैं एक विद्वान। तो इस चीज के साथ जो ये नोट्स है यहाँ पे खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल है, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।